स्वागत है एक बार फिर से आप सभी तमाम साथियों का आपके अपने YouTube channel the Times of Study पर। तो एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट है, जैसा कि आप सभी जानते होंगे कि बीएड वर्सेस बीटीसी यानी बीएड वर्सेस डीएलएड का जो मामला चल रहा था सुप्रीम कोर्ट में लंबे समय से, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट की तरफ से 11 अगस्त 2023 को फैसला आता है कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती में बीएड को शामिल नहीं किया किया जाएगा, यानी बीएड जो है एलिजिबल नहीं है। प्राथमिक शिक्षक भर्ती में ओनली डीएलएड ही एलिजिबल है, यानी डीएलएड ही योग्यताधारी होंगे। इस बीच सुप्रीम कोर्ट में ही एक और अन्य मामले पर बीएड वर्सेस डीएलएड ही कह सकते हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में बीएड वर्सेस NIOS D.El.Ed की एक लंबी सुनवाई चली और अंत में 7 नवंबर 2023 यानी पिछले 7 नवंबर को ही सुप्रीम कोर्ट में फाइनल सुनवाई के बाद फैसला को रिजर्व रख लिया गया है। और इसमें सबसे बड़े अपडेट जो ये आ रही है कि NIOS D.El.Ed की मान्यता को लेकर, क्योंकि आप सभी जानते होंगे देश में लाखों स्टूडेंट्स लाखों संख्या में NIOS D.El.Ed किए हुए हैं और हाल फिलहाल में बिहार शिक्षक भर्ती में, स्पेशली प्राथमिक शिक्षक भर्ती में जो बहत्तर हज़ार से भी अधिक पदों पर जो रिजल्ट आया, यानी जो अस्सी हज़ार पदों पर भर्ती निकली थी प्राथमिक शिक्षक भर्ती में, उसमें लाखों संख्या में NIOS D.El.Ed स्टूडेंट्स भी हिस्सा लिए थे और बहुत सारे का अभी जो है बिहार प्राथमिक शिक्षक भर्ती में उनका नियुक्ति भी चल रहा है, ट्रेनिंग भी चल रहा है। और इसी बीच सुप्रीम कोर्ट में प्राथमिक शिक्षक भर्ती में NIOS D.El.Ed की मान्यता को लेकर एक अहम सुनवाई चला और इस सुनवाई खत्म हो चुका है सात तारीख को और इसका रिजर्व रख लिया गया है। और क्या है अपडेट, चलिए डिटेल्स में बताएंगे। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा। तो मामला है उत्तराखंड में प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई। तो स्पेशली अगर आप जानते होंगे पटना हाई कोर्ट में NIOS D.El.Ed को मान्यता दी गई थी, जिसके बाद बहुत सारे NIOS D.El.Ed की नियुक्ति भी हो चुकी है। ऐसे में उत्तराखंड की शिक्षक भर्ती में NIOS D.El.Ed को मान्यता को लेकर मामला हाईकोर्ट से हाईकोर्ट के बाद सीधा सुप्रीम कोर्ट गया और अब सुप्रीम कोर्ट में सात तारीख को फाइनल हियरिंग हो चुका है। और इसमें जो सबसे बड़ी बात कही गई है कि 18 महीने और 24 महीने के कोर्स को लेकर, इसी चीज़ को लेकर जो है ज़्यादातर सुनवाई हुई और सात तारीख को जो सुनवाई हुई इसमें लगभग तीन घंटे तक सुनवाई चली है। और चलिए इसमें सबसे पहले बात करेंगे कि अपडेट को लेकर, और आने वाले दिनों में ये बहुत बड़ा अपडेट है जितने भी NIOS D.El.Ed स्टूडेंट्स हैं उनके लिए। देखिए, उत्तराखंड में प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर मंगलवार को सुप्रीम कोर्ट में तीन घंटे से अधिक समय तक सुनवाई चली, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने शिक्षक भर्ती पर फैसला सुरक्षित रखा है। उत्तराखंड के पूर्व महाधिवक्ता और सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ अधिवक्ता यूके उनियाल के मुताबिक दिवाली के बाद इस पर फैसला आ सकता है। हालाँकि इस पर अभी कंफर्म नहीं बता पाएँगे क्योंकि इसका डेट जो है रिजर्व होने के बाद वो कब आएगा ये कहना मुश्किल है, लेकिन जो बताया गया है वो दिवाली के बाद इसका फैसला जो है सुनाया जा सकता है, जो कि अभी के लिए सात तारीख को ये सुरक्षित रख लिया गया है। उत्तराखंड में शिक्षक भर्ती का मामला पिछले काफ़ी समय से सुप्रीम कोर्ट में है। मामला एनआईएस से डीएलएड को शिक्षक भर्ती में शामिल करने से जुड़ा हुआ है। दरअसल शासन ने 15 नवंबर 2021 को एनआईएस से डीएलएड अभ्यर्थियों को शिक्षा विभाग ने छब्बीस हज़ार पदों के लिए चल रही शिक्षक भर्ती में को शिक्षा विभाग में छब्बीस हज़ार पदों के लिए चल रहे शिक्षक भर्ती में शामिल होने का आदेश दिया था। सरकार ने इस आदेश को बाद में रद्द कर दिया था। इससे नाराज अभ्यर्थी इस फैसले के खिलाफ हाईकोर्ट चले गए थे। हाईकोर्ट ने इस मामले में एनआईएस से डीएलएड अभ्यर्थियों के पक्ष में फैसला भी दिया था। हाईकोर्ट के इस फैसले के खिलाफ पहले बीएड अभ्यर्थी और उसके बाद सरकार सुप्रीम कोर्ट चली गई थी। 30 जून 2023 को शिक्षा सचिव रविनाथ रमन ने इस मामले में जल्द सुनवाई के लिए शिक्षा निदेशक को सुप्रीम कोर्ट में प्रार्थना पत्र देने के निर्देश दिए थे। प्रारंभिक शिक्षा निदेशक आर के उनियाल के ने बताया कि मंगलवार को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के बाद सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रखा है। तो दो लाख से अधिक अभ्यर्थियों को इंतजार है और पूरे देश में लाखों संख्या में जो है इस एन आई से डीएलएड किए हुए हैं और जिनकी नियुक्ति भी बहुत सारे क्या स्टूडेंट्स का, कैंडिडेट्स का हो चुका है। ऐसे में ये एक बहुत बड़ा रोल, जैसे कि आप लोग जानते भी होंगे, बीएड वर्सेस जो बीटीसी का मामला चला था, जिसमें बीटीसी को ही प्राइमरी यानी डीएलएड को ही प्राइमरी में योग्यता माना गया है और इस बीच जो बीएड वर्सेस NIOS D.El.Ed का मामला है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है।